हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आज मैं इस cardigan के पार्ट फोर की वीडियो आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। फोर पार्ट में हमने क्या करना है, तीरे के फंदे जोड़ने हैं और राउंड नेक की जिसकी हमने कटिंग की थी उसे कैसे हमने बनाना है, ये सारा कुछ आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। जैसे ये पीछे वाला पार्ट है हमारा, पीछे वाला पार्ट सीधा है। अब ये वाला पार्ट हमने क्या करना है, आगे वाला उल्टा करना रखना है। हमने यहाँ पर उल्टा करके ऐसे रख लीजिए। यहाँ पर देखिए ये हमारा ये पोर्शन हो गया, इससे हमारी ये कटाई से कटाई मिलनी चाहिए यहाँ पर, ठीक है। और ये बटन पट्टी के फंदे हमारे अंदर की साइड होने चाहिए। इसी तरह से सेम टू सेम दूसरा पार्ट भी हम यहाँ पर ऐसे ही रखेंगे, इस तरह से। मोढे वाली साइड ये बाहर और बटन पट्टी वाली साइड हमारी ये अंदर आनी चाहिए, इस तरह से। ऐसे करते हुए सबसे पहले हमने यहाँ पर अपने फंदे जोड़ने हैं, ठीक है। तो अब हमने यहाँ पर देखिए पीछे वाले यहाँ पर ये वाली सिलाई का फेस हमारा इधर है, लेकिन यहाँ पर सिलाई का फेस हमारा इधर है। तो हमने क्या करना है, पहले इन फंदों को दूसरी सिलाई में हमने डाल लेना है। इस सिलाई में ले लेंगे ऐसे करते हुए, इस तरह से देखिए एक एक करते हुए फंदे को इस सिलाई में ले लेंगे। ये अट्ठाईस के अट्ठाईस फंदे मैं ऐसे ही ले लूँगी। आपने जितने रखे हैं अट्ठाईस तीस, तो आप ऐसे ही उन फंदों को ले लीजिए, ठीक है। ऐसा करने के बाद अब हमने ये वाली सिलाई उठानी है। इन पर फंदों को दो का एक दो का एक करते हुए अटैच कर लेना है फंदों को। तो करेंगे क्या, एक फंदा इस सिलाई में से लेंगे, एक इस सिलाई में से, दोनों को इस तरह से हम सीधा बना लेंगे। इस तरह से देखिए सीधा बनाया, अब इन्हें निकाल देंगे। अब फिर से एक फंदा इस सिलाई में से, एक इस सिलाई में से लेंगे, दोनों को दो का एक कर देंगे, निकालेंगे। अब पीछे वाले फंदे को उठाएंगे, ऊपर से गिराएंगे। एक फंदा इस सिलाई में से, एक इस सिलाई में से लेंगे, दोनों को सीधा बनाएंगे इस तरह से। पीछे वाले फंदे को उठाकर ऊपर से गिरा देंगे इस तरह से। ऐसे करते हुए हमने फंदों को बंद कर देना है इस तरह से। पीछे वाले को उठाया, ऊपर से गिरा दिया। फिर से एक फंदा ये वाला, एक फंदा ये वाला लेंगे, दोनों को सीधा बनाएंगे, पीछे वाले फंदे को उठाएंगे, ऊपर से गिरा देंगे। ऐसे ही करते हुए मैं ये सारे फंदे बंद कर देती हूँ। अब ये वाले फंदे देखिए हमने ऐसे इसके बंद कर दिए हैं, है ना, फंदे हमारे अटैच हो गए। सीधी तरफ से भी देखिए ये बिल्कुल फिनिशिंग से इस तरह से ये सारे फंदे बंद होते हैं। ये करने के बाद अब हमने यहाँ पर सिलाई में 28 फंदे रहने तक ये सारे फंदे हम सीधे सीधे ऐसे बना लेंगे। 28 फंदे रखेंगे क्योंकि दूसरी पल्ले के भी फंदे यहाँ पर हमने इसके साथ अटैच करने हैं। बाकी के फंदों को ऐसे ही सीधा सीधा बनाते हुए हम सिलाई में ले लेंगे।
ये 28 फंदे रहने तक ये सारे फंदे मैंने सीधे बना लिए हैं। अब यहाँ पर हमारे पास नीडल में 28 फंदे हैं। अब हमने क्या करना है, ये वाली सिलाई उठानी है। इसके साथ आप ऐसे रख कर देखिए, ये बटन पट्टी वाली साइड हमारी अंदर आएगी और ये वाली मोढे वाली बाहर आएगी, लेकिन इसके भी फंदे हमें चेंज करने पड़ेंगे दूसरी सिलाई में। तो इन फंदों को पहले मैं यहाँ पर शिफ्ट कर लूँगी इस सिलाई में। अब इस तरह से हमने रखा सिलाई को। अब यहाँ से एक फंदा ये वाला, एक फंदा ये वाला लेंगे और दो का एक कर देंगे इस तरह से। और फिर से एक फंदा इस सिलाई में से, एक फंदा इस सिलाई में से लेंगे, दोनों को सीधा बनाएंगे, दो का एक कर देंगे। अब पीछे वाले फंदे को उठाकर ऊपर से गिरा देंगे। अब फिर से एक फंदा ये, एक ये, दोनों को दो का एक करेंगे, पीछे वाले फंदे को उठाकर ऊपर से गिरा देंगे। इसी तरह से हमने ये सारे फंदे यहाँ से बंद करना शुरू कर दिया है। जैसे दूसरी साइड से फंदे बंद किए थे वैसे ही सेम टू सेम हमने यहाँ से भी फंदों को बंद कर लेना है। तो ये मैं फंदों को ऐसे ही बंद कर देती हूँ, फिर आगे दिखाती हूँ आपको कि हमने गले के लिए कितने फंदे उठाने हैं। इधर से भी देखिए, ये मैंने ना फंदे यहाँ पर ऐसे बंद कर दिए हैं। बंद करने के बाद जो धागा था हमारा उसे ऐसे मैंने नोट बांध दी है इसके साथ ऐसे। तो ये वाला पोर्शन हमारा ऐसे हो गया। अब यहाँ से हमने फंदे उठाने हैं। तो ये अगला अगला पल्ला है, राइट साइड है पल्ले की, ठीक है। सीधा ऐसे सीधी साइड लेनी है। सेफ्टी पिन में से मैंने ये फंदे निकाल कर इस तरह से इसमें सिलाई में ले लिए हैं। अब यहाँ से हमने क्या करना है, अपने फंदे उठाना शुरू करना है। तो मैं ऊन इसकी यहाँ से नहीं स्टार्ट करूँगी ताकि यहाँ पर कोई नोट ना आए हमारी, यहाँ पर हमारी नोट बंधे। तो इसके लिए हमने क्या करना है, थ्रेड को यहाँ से अटैच करना है। ये दस फंदे हमारे पास है ऑलरेडी बटन पट्टी के। यहाँ से मैं ये जो हमारी ये तीरे वाली सिलाई है ना, ये आपको दिखाई दे रही होगी ये वाली, यहाँ तक मैं ये बटन पट्टी के समेत फंदों के समेत फोर्टी टू फंदे उठाऊंगी। तो दस फंदे तो है ही, यहाँ से थर्टी टू फंदे हमने और उठाने हैं। तो क्या करेंगे, यहाँ पर अपना थ्रेड इसके साथ अटैच करेंगे हम, ठीक है। ऐसे थ्रेड को पकड़ लेंगे, ऐसे करेंगे। और फंदे उठाते समय आपने ये ध्यान देना है कोई भी होल सा नहीं यहाँ पर होना चाहिए। ऐसे ही करते हुए हमने फंदों को उठाते जाएंगे हम इस तरह से। ये फंदा निकल आया। अब यहाँ पर पहले तो अच्छे से इसकी नोट बांध देंगे इस तरह से।
इस तरह से, ठीक है। ये एक फंदा हो गया। जैसे ये एक फंदा उठाया है ना हमने, वैसे ही यहाँ पर हमने अपने थर्टी टू फंदे उठाने हैं। तो थोड़ी थोड़ी दूरी पर इस तरह से करते हुए हमने ना ऐसे थ्रेड को लेंगे, इस तरह से, इस तरह से ऐसे फंदे को निकालते जाएंगे। ये दो हो गई। अब यहाँ पर बिल्कुल इसके साथ साथ ऐसे ही चलना है हमने, ठीक है। कोई ऐसे नहीं है कोई यहाँ से फंदा उठा लिया, कोई यहाँ से उठा रहे हैं, बिल्कुल इसके साथ साथ ऐसे ही चलते जाना है आपने और एक एक करते हुए फंदे को उठाते जाएंगे। तो टोटल में ये हमारे पास सिलाई में अब फोर्टी टू फंदे हमने यहाँ से उठा लेने हैं इसी तरह से। तो इसी तरह से करते हुए मैं पहले फंदे उठा लेती हूँ, आप भी उठा लीजिए। अब यहाँ से हमने एक साइड से थर्टी टू फंदे उठा लिए हैं इसके, ठीक है। थर्टी टू फंदे उठाए हैं, दस फंदे ये वाले थे, तो ये टोटल में हमारे पास जो फंदे हैं फोर्टी टू फंदे हैं सिलाई में इस टाइम हमारे पास, ठीक है। दस फंदे बटन पट्टी वाले, थर्टी थर्टी टू फंदे हमने यहाँ से उठा लिए, तो टोटल फोर्टी टू हो गए। अब इन फंदों को भी हमने इसी सिलाई में लेना है। तो जैसे ये मेरा सिलाई का फेस इधर नहीं है, इधर है, अगर आपका इधर है तो आपने ऐसे ही ले लेना है, लेकिन मैंने क्या करना है, दूसरी सिलाई पर फंदों को उतार लूंगी। जैसे हमने पहले उतारा था ना, वैसे ही इस सिलाई में फंदों को ले लेंगे यहाँ पर इस तरह से। अब यहाँ पर पीछे वाले पार्ट में जो हमारे ये फंदे हैं ना, मेरे पास इस टाइम ये थर्टी थ्री फंदे हैं, थर्टी थ्री फंदे हैं, ठीक है। अब इन थर्टी थ्री फंदों को मैं ऐसे ही बना लूँगी सीधा सीधा। अगर आपके पास ज़्यादा फंदे हैं, जैसे ये मान लीजिए आपके पास फोर्टी फंदे हैं, तो आपने क्या करना है, बीच बीच में इन फोर्टी फंदों को इस तरह से दो का एक दो का एक करते हुए बीच बीच में, ठीक है, आपने इस ऐसे ही फंदों को कर लेना है। थर्टी फाइव या थर्टी सिक्स तक हो जाए ये फंदे तो ज़्यादा नहीं है, कोई बात नहीं। हमारे पास टोटल में राउंड में एक सौ बीस फंदे चाहिए हमें, एक सौ बीस फंदों से ज़्यादा नहीं फंदे हमारे पास होने चाहिए। एक सौ चौदह, एक सौ सोलह, अठारह, एक सौ बीस इतने फंदे रख लीजिए। उससे ज़्यादा करेंगे तो क्या होगा, गले में झोल सा आने लग जाएगा। उससे कम करेंगे तो गला टाइट हो जाएगा। तो इतने फंदे हमारे पास होने ही चाहिए। पहले इन थर्टी थ्री फंदों को मैंने इसी तरह से सीधा सीधा बनाया।
इस तरह से। बनाने के बाद अब यहाँ पर देखिए, ये पीछे वाले पार्ट में ही हमारा आगा, जो यहाँ पर थोड़ी सी स्पेस है तो यहाँ पर मैं एक फंदा और उठा देती हूँ। तो ये थर्टी फोर फंदे हमारे बैक साइड में हो गए यहाँ पर पीछे वाले पल्ले में। अब यहाँ से जैसे हमने पहले वहाँ से ना दस फंदे तो ये बटन पट्टी के हो गए और यहाँ से यहाँ से यहाँ तक थर्टी टू फंदे हमने उठाए हैं। वैसे ही सेम टू सेम थोड़ी थोड़ी दूरी पर इस तरह से ऐसे डालेंगे और एक एक फंदा ऐसे निकालते जाएँगे, देखिए ऐसे, ठीक है, इस तरह से। फिर थोड़ी सी दूरी पर स्पेस पर ऐसे डाला, इस तरह से ऐसे फंदे को उठाते गए। फिर से ऐसे डालेंगे थोड़ी थोड़ी दूरी पर डालना है, बहुत ज़्यादा भी नहीं होनी चाहिए, कम भी नहीं, जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ ऐसे करना है। ऐसे डालेंगे, फंदा निकाल लेंगे, फिर से डालेंगे और साथ साथ काउंट करते हुए जाइए ताकि हमें पता लगे हम कितने फंदे उठा रहे हैं। यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पाँच फंदे मेरे उठ गए। ऐसे ही मैं उठा लेती हूँ, आप भी कर लीजिए। अब यहाँ से मेरे पूरे थर्टी वन फंदे उठे हैं, एक फंदा कम है। अब एक फंदा कम है तो मैं ये फंदों को निकालूंगी नहीं, बनाते समय हम यहाँ से या फिर यहाँ से फंदा उठा लेंगे। आप भी अगर एक दो फंदे कम हो जाए तो ये नहीं है कि सारे फंदे निकाल कर दोबारा से उठाओगे, यहीं से बीच बीच में से फंदा हम उठा सकते हैं। अब इन फंदों को भी यहाँ पर सेफ्टी पिन में से निकाल कर हम यहाँ पर सिलाई में ले लेंगे, ठीक है। ये एक और सिलाई लेंगे हम, ऐसे वर्क को टर्न ही कर लेते हैं, यहाँ से ऐसे पकड़ेंगे और जैसे पहले हमने उधर से सिलाई पे लिए हैं उसी तरह से हमने इधर से भी इन फंदों को सिलाई पे ले लेना है। अब धागा अपनी तरफ कर लेंगे। जैसे ये बटन पट्टी वाले फंदे दिखाई दे रहे हैं ना, ये एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ, ये ऐसे ऐसे डाला सिलाई को। जैसे हमने बॉर्डर बनाया है, बटन पट्टी बनाई है, सेम टू सेम उससे मैच करता ही हम गले का बॉर्डर बनाएंगे। तो उसी तरह से हमने एक फंदा उल्टा, एक सीधा ऐसे करते हुए ये सारे फंदों को बना लेना है। मैं ये फंदे बना लेती हूँ, फिर आगे दिखाती हूँ आपको। अब इस टाइम जो सिलाई पर हमारे पास फंदे हैं वो वन हंड्रेड एटीन फंदे, एक सौ अठारह फंदे हैं हमारे पास सिलाई में। अब इन फंदों को दोनों तरफ से, जैसे देखिए ये हमने बटन पट्टी में बनाया था ना design, सेम टू सेम वैसे ही बनाते हुए हमने दोनों तरफ से, सीधी और उल्टी तरफ से बॉर्डर के लिए जितनी हमने गले को हाइट देनी है उतनी सिलाइयाँ बना लेंगे। कितनी सिलाइयाँ मैं बनाती हूँ ये आपको बनाने के बाद ही बताऊंगी। तो ऐसे ही एक सीधा फंदा, एक उल्टा फंदा, सीधे फंदे को जैसे हम पीछे से ऊपर से धागा घुमाते हुए बना रहे थे, सेम टू सेम वैसे ही बनाते जाएंगे।
इस तरह से। तो इस तरह से करते हुए ये रो हम बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। ये फर्स्ट रो उल्टी तरफ से हम बनाते हुए यहाँ तक पहुँच गए हैं। अब यहाँ पर देखिए ये एक फंदा उल्टा बनाया, एक फंदा उल्टा बनाने के बाद अब ये बटन पट्टी वाला फंदा भी सीधा और ये फंदा भी सीधा लग रहा है, तो मैं दोनों को ऐसे पकड़ूंगी और यहाँ से दो का एक कर दूंगी इनको, क्योंकि ये नहीं तो दो फंदे हमारे पास सीधे आएंगे, फिर बार बार design में गड़बड़ होती जाएगी, क्योंकि एक फंदे से कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो ऐसे करते हुए हम यहाँ पर इसको इसी तरह से बाकी के सारे फंदों को बना लेंगे और ऐसे ही सेम टू सेम आपका अगर आ जाए ना फंदा तो आपने भी ऐसे ही कर लेना है, ठीक है। बाकी की पूरी रो सेम वैसे ही बनेगी। तो थोड़ा सा बनाती हूँ फिर आगे दिखाती हूँ। इसकी पांच सिलाइयाँ हमारी हो गई है, छठी सिलाई है। अब यहाँ पर हमने अपना लास्ट बटन होल ये वाला यहाँ पर लास्ट होगा। तो बटन होल तो वैसे मैंने आपको पहले बताया भी हुआ है हमने कैसे करना है, फिर बता देती हूँ। धागा उतारा, फंदा सॉरी धागा अपनी तरफ, ये दो हो गए, ये तीन, धागा अपनी तरफ, ये उल्टा चार, धागा दूसरी तरफ करेंगे, ये पांचवा फंदा सीधा और ये उल्टा, इन दोनों को दो का एक कर देंगे इस तरह से, ठीक है। फिर धागा अपनी तरफ करते हुए ऐसे घुमाएंगे सिलाई पर और थोड़ा सा इसे लूज रख लेंगे। फिर आगे सेम टू सेम वैसे ही बनाते जाएंगे जैसे बन रहा है। देखिए ये फंदा सीधा बना दिया। अब उल्टी तरफ से ये पूरी रो बनाने के बाद उल्टी तरफ से हमने क्या करना है, ये वाला फंदा देखिए हमारा उल्टा जा रहा है, इसे उल्टी तरफ से हमने उल्टा बना लेना है। और जो सिलाई पर हमने धागा घुमाया था ना, ये वाला, ये वाला फंदा धागा दूसरी तरफ करते हुए हमने सीधा बना देना है इस तरफ से। बाकी के फंदे सेम वैसे ही धागा अपनी तरफ करते हुए ये उल्टा, बाकी सारे फंदे हमने सेम वैसे ही बनाने हैं। तो इस तरह से ये हमारा बटन होल बनकर रेडी हो जाएगा। तो इसी तरह से बनाते हुए ये हमारी छठी रो है। तो मैं दो सिलाइयाँ और दस रो तो कम से कम डालूंगी ही, बता दे देती हूँ आपको, दस या बारह रो जितनी बनाऊंगी। नाइन रो बॉर्डर की नौ सिलाइयाँ हमारी कंप्लीट हो गई हैं, दसवीं सिलाई है बॉर्डर की। अब हमने यहाँ पर क्या करना है, डबल बॉर्डर बनाने के लिए चार सिलाइयाँ हमने डालनी है, जो फोर रो, वो देख लीजिए आप किस तरह से हमने डालनी है। इस फर्स्ट फंदे को पहले उतारूंगी, ये सीधा फंदा है। अब इस उल्टे फंदे को बिना बुने हमने ऐसे ही स्किप कर लेना है, ठीक है। धागा दूसरी तरफ करेंगे। अब इस फंदे को वैसे तो हम पीछे की तरफ से ऐसे ऊपर से धागा लपेटते हुए बना रहे थे, लेकिन अब हमने सिंपल इसे ऐसे सीधा बनाना है यहाँ पर, ताकि डबल बॉर्डर में हमारी अच्छे से यहाँ पर फिनिशिंग आए। फिर धागा अपनी तरफ इस उल्टे फंदे को हमने ऐसे ही स्किप कर लेना है। ध्यान से देखिएगा क्या करना है। फिर धागा दूसरी तरफ इस फंदे को हमने सीधा बनाना है। धागा अपनी तरफ उल्टे फंदे को ऐसे स्किप कर लेना है, धागा दूसरी तरफ सीधे फंदे को बनाना है। धागा अपनी तरफ उल्टे फंदे को स्किप करेंगे, धागा दूसरी तरफ सीधा फंदा बना लेंगे। ऐसे ही कंटिन्यू हमने आगे बनाते जाना है। बिल्कुल ऐसे ही कंटिन्यू आगे मैं इसे बनाती जाऊंगी। सॉरी, उल्टे फंदे को मैं ऐसे ही स्किप कर लूंगी, धागा दूसरी तरफ सीधे फंदे को बनाऊंगी। सेम टू सेम ऐसे ही जैसे देखिए आप, मैंने गलती से बना लिया था, ऐसे नहीं बनाना है हमने, इसे ध्यान से उतारना है। धागा दूसरी तरफ, ये सिंपल सीधा धागा अपनी तरफ उल्टा उतार लूंगी, धागा दूसरी तरफ सीधे को बनाऊंगी, धागा अपनी तरफ उल्टा उतार दूंगी, सीधे को बनाऊंगी। ऐसे ही करते हुए ये रो हम बना लेते हैं पहले। सीधी तरफ से रो बनाने के बाद अब हम उल्टी तरफ है, तो उल्टी तरफ से देखिए कैसे करना है। सेम टू सेम वैसे ही इस फंदे को उतारेंगे, धागा दूसरी तरफ करेंगे, इस सीधे फंदे को हमने सीधा बना देना है इस तरह से, धागा अपनी तरफ, ये उल्टा फंदा फिर से स्किप करेंगे। दोनों तरफ से मैं ऐसे ही फंदों को बनाऊंगी, सीधे फंदे को बनाऊंगी, उल्टे फंदे को स्किप करती जाऊंगी और सीधे फंदे को भी जैसे हम ऐसे सिंपल सीधा फंदा बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही हमने बनाना है। उल्टे फंदे को उतार लेना है, धागा दूसरी तरफ करेंगे, सीधे फंदे को सीधा बनाएंगे। ये हमारी दूसरी रो है, तीसरी रो सीधी तरफ से, फिर चौथी रो आएगी हमारी उल्टी तरफ से। पांचवी सिलाई पर फिर हम ये बॉर्डर बनाकर कंप्लीट करेंगे, इसे सुई से बंद कर देंगे। चार सिलाइयाँ हमने वैसे ही एक फंदा, ये उल्टा फंदा हम उतारते गए, सीधा फंदा दोनों तरफ से बनाते गए, इस तरह से चार सिलाइयाँ बना ली हैं। अब मैंने क्या किया है, सुई में धागा डाल लिया है और धागा हमने थोड़ा सा लंबा ही काटना है। इसमें लंबा धागा चाहिए, क्यों चाहिए? क्योंकि फंदे हमारे पास ज़्यादा होते हैं और ये धागा कहीं भी नोट नहीं आनी चाहिए, नहीं तो एंडिंग में फिर बहुत बुरी लगती है। अब ये सीधा फंदा है हमारे पास, इस सीधे फंदे को जैसे हम उल्टा बनाते हैं ना, इस तरह से ऐसे धागा निकाल लेंगे और इस फंदे को सिलाई में से इस तरह से निकालेंगे, ठीक है। अब ये हमारे पास उल्टा फंदा है क्योंकि एक सीधा एक उल्टा था। इस उल्टे फंदे को जैसे सीधा बनाते हैं ना, इस तरह से ऐसे सुई को डालेंगे, और ऐसे धागा करते हुए इसे भी छोड़ देंगे हम। अब इसे धागे को ऐसे कर देंगे। अब क्या करना है हमने, ये सीधा फंदा है ना, और यहाँ से ये वाला सीधा फंदा है जो हमारा, यहाँ से देखिए आपको साफ साफ ये वाला धागा दिखाई दे रहा होगा ना, सीधे फंदे वाला, ये इस सीधे फंदे में इस तरह से, सीधे फंदे में जैसे मैंने आपको बताया कि उल्टी तरफ से हमने सिलाई डालनी है, इसे डाला, इसे डाला, इस तरह से ऐसे दोनों में से धागे को ऐसे हाथ से निकाल लीजिएगा और इसके भी, इस फंदे को भी ऐसे निकाल देंगे। अब, अब क्या करना है हमने, पीछे से देखिए ये वाला फंदा तो पीछे साफ साफ हमारा ये पीछे वाला फंदा दिखाई दे रहा है ना, ये वाला, ये वाला फंदा है, इसमें ऐसे और इसमें इस तरह से ऐसे करते हुए डालेंगे, इसे भी निकाल देंगे। ध्यान से देखेंगे तो बड़े आराम से आ जाएगा। कई बार कमेंट आते हैं कि मैडम हमें ये मुश्किल लगता है, लेकिन बिल्कुल मुश्किल नहीं है। अब फिर से ये वाला हमने फंदा बंद किया है ना, ये वाला ऐसे साफ साफ ये धागा हमें दिखाई देगा। इस धागे में ऐसे डालेंगे आगे से, इसमें ऐसे डालेंगे, निकाल देंगे। एक बार आगे से एक बार पीछे से, सेम टू सेम ऐसे ही आपने ये करते जाना है। देखिए इस तरह से हो गया। अब क्या करेंगे, पीछे से, क्योंकि ये वाला हो गया, अब पीछे से फिर से वही ये वाला देखिए, ये वाला फंदा और ये वाला फंदा, दोनों में डाला है ऐसे, उल्टे फंदे में सीधे की तरफ से और सीधे फंदे में उल्टे की तरफ से, इस तरह से सुई को डालते जाना है और इन्हें इस तरह से हमने बंद करते जाना है, बिल्कुल ऐसे। ये राउंड में आ गया ना हमारा, इस तरह से। अब फिर से इस आगे से हमने ये वाला देखिए, ये वाला धागा ऐसे उठाया और इसमें उल्टे की तरफ से इस तरह से डाली, इस फंदे को निकाल दिया। अब फिर से धागे को ऐसे खींच लेना है हाथ से, क्योंकि थोड़ा सा लंबा धागा है ना, नोट वगैरह ना बन जाए, तो इसलिए देखिए ऐसे। अब क्या करेंगे, पीछे से, पीछे से देखिए ये साफ हमें दिखाई दे रहा है, एक है हमने ये बंद किया था, ये वाला इसमें डालेंगे ऐसे और इसमें ऐसे करते हुए दोनों को इस तरह से निकालते हुए बना लेंगे। इसी तरह से हमने ये वाला सारे फंदों को बंद करना है। अब आगे से ये वाला हो गया ऐसे, देखिए ये वाला धागा और इस धागे को ऐसे उल्टी तरफ से इस फंदे को इस तरह से। सीधे फंदे में उल्टी तरफ से ऐसे सिलाई डालनी है, उल्टे में सीधी तरफ से। तो सेम ऐसे ही मेरे को लगता है पता लग गया होगा आपको। देखिए ऐसे अच्छे से ये बंद हो जाएगा आपका भी इस तरह से। पीछे से भी देखिए, पीछे से ना ये हमें सीधा फंदा ऐसे दिखाई दे रहा है ऐसे, ठीक है। तो इसमें इस तरह से देखिए ऐसे सिलाई को डाला ऐसे। अब इस उल्टे फंदे में जैसे हम सीधा सिलाई को ऐसे डालकर बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही डाल देंगे, दोनों को निकाल देंगे। बहुत इजी है। तो ऐसे ही करते हुए पहले मैं ये सारे फंदों को बंद कर देती हूँ। इसके सारे फंदे देखिए हमने इस तरह से बंद कर दिए हैं। ये सीधी तरफ उल्टी तरफ से देखिए ऐसे, और सीधी तरफ से भी बिल्कुल फिनिशिंग से इस तरह से ये बनेगा आपका, ठीक है। अब यहाँ तक हम आ गए। अब यहाँ तक आने के बाद हमने इसे बंद कैसे करना है, ठीक है। इसमें इसमें डाला था, अब देखिए हमने इस तरह से इसमें डाला हुआ है। अब उल्टी तरफ से हमने फिर से एक बार इस फंदे में और एक बार इस फंदे में इस तरह से ऐसे डालिए। डालने के बाद सुई को ऐसे एक बार निकाल देंगे ताकि ये इस तरह से आ जाए। अब इस तरह से करते हुए इसे मैंने यहाँ पर एक नोट की तरह इस तरह से बना दिया है ताकि यहाँ से ये खुले ना। अब सुई को इस तरह से करते हुए धागे को हम नीचे तक ऐसे ले जाएंगे और यहाँ पर इसे कट कर देंगे इस तरह से। तो ये सीधी तरफ से हमारा ऐसे बिल्कुल फिनिशिंग से, उल्टी तरफ से भी बिल्कुल फिनिशिंग से बनेगा। इस तरह से करते हुए देखिए ये राउंड नेक हमारा पूरा बनकर रेडी है। तो आप भी ऐसे ही बनाइए। बनाने के बाद अब सिर्फ हमारी बाजू की वीडियो और इस पर हमने ये पत्ती वाला वर्क कैसे करना है ये रह गया। अब नेक्स्ट वीडियो में बाजू की बनाऊंगी। और इस गले में देखिए बिल्कुल भी कोई भी झोल वगैरह नहीं पड़ रहा है हमारा ना, कितना सुंदर बना है। तो अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो, बताने का तरीका मेरा अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर मिलूंगी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, have a nice day.